नमस्ते दोस्तों आज जो मैं टॉपिक के बारे में बात करने वारा हूँ वो टॉपिक है दे न्यू जेंडरेशन और टेकनोलजिकल इंपाक्ट उन पर हम लग सबसे जादा टेकनोलजी जो यूज करते अपनी डेली लाइफ में वो है मोबिल फोन जिसको ये भी पता है कि आप कितने बज़े सुबह को उठे थे आप कहां तक गए थे आप कितने देर यूज किये थे कब सैलेंट उस वह रखे थे कब उसका एरपलेन मोड आपने आउन किया था और कब आप सोने चल गया सारा सब चीज उसमें फीड़े होता है हर डेटा वो कैप्चर करता है आज जो मैं और दो प्रॉब्लम्स के बारे में बात करना चाहूंगा जो कि मोबिल फोन से रिलेटेड है जो कि हमारे लाइफ को एफेक्ट करता है अन्नोइंगली और बहुत ज़ादा इंपक्ट कर सकता है उसके बारे में भी मैं बताने जाओंगा आप लोग यह टर्म्स शायद सुने होंगे जिनके घर में ओल्डेज पीपल होंगे जो बाइपॉलर डिसीज से सफर कर रहे होंगे यह depression से सफर कर रहे होंगे यह किसीमें कभी एक बार suicide attempt किया होगा यह multiple time suicide attempt किया होगा जो successful नहीं होगा but there might be a psychiatrist or there might be a consultation which might be he or she might be going through उसको neural psychosis बोलता है अब neural psychosis में होता क्या है mind गए एक ऐसा state होता है वो जिसमें आपको यह लगता है कि आप जो भी कर रहे हैं वो सही है और जो दूसरा आपको समझा रहा है या फिर दूसरा जो आपको बता रहा है वो गलत है आपके लिए इसको हम लोग एक एक effect मैंने पढ़ा था डनीं करगर effect आप लोग इसके बारे में गूगल कर सकते हैं यह एक ऐसा effect होता है जिसमें कि आप जो भी कुछ पढ़ते हैं जो भी कुछ जानते हैं आपको ऐसा लगता है कि उसके सिवा और कोई दूसरा सच है नहीं दुनिया में वही सच है जैते for an example अभी बहुत लोग बोलते हैं इस तरह के पते हैं ऑख लोग बोलते हैं वह तो सिर्फ फैट होता है बहुत लोगों को यह conception बन जाता है और यही चीज हमारा mobile phone करता है Now for an example आप कुछ भी search कर लो आप first, second या third link से जादा नीचे नहीं जाते हो आप दूसरे link खोलते नहीं हो हो सकता है ऐसे कि उस article में कुछ ऐसा हो जो उपर के तीन article में ना हो आपको यह पता होना चीए कि Google का search results होता है वो paid होता है जो जितना जादा pay करता है वो उतना उपर रहता है जो जितना जादा keywords यूज करता है वो उतने उपर रहता है keywords के उपर भी, adwords के उपर भी betting होता है आजकल So आप लोगों को यह समझना पड़ेगा कि जो information आपको मिल रहा है वो एक pre-planned packaged food type होता है जो कि आपको इतना ही मिलेगा इतना ही पता चलेगा उसके आगे आपको देख करना है research Now for an example हमें सबसे खराब habit हो चुका है हम लोग books नहीं पढ़ते हैं हम लोग regularly walking नहीं करते हैं daily life में हम लोग कोई नहीं चीज या नहीं प्लेस विजिट नहीं करते हैं हम लोग वही programs बार-बार देखते हैं वही movies हम लोग movies के चैनल्स रखते हैं television पर वही movies बार-बार repeat होती है तो एक recurring effect हो जाता है brain पर उसका and you have the recurring thoughts as well coming up in your mind so I would request you all to include walking as a part of your life a daily walking at least 5 km which will affect your health in a positive way आपके bones strong होते हैं आपको metabolism increase होता है आप कोई भी shift करें आपको diet पर कम से कम एक time में आपको raw food खाना पड़ेगा जो कि naturally आपको मिल रहा है right away from plants or farms directly into your mouth it shouldn't be cooked, it shouldn't be roasted okay आपको तीसरी बाते जो आपको ध्यान रखने होगी कि आप कितने आपको spend करते हैं mobile phone पर, क्या वो worth है is it really worth now for example हम लोग Instagram, Facebook YouTube, even YouTube की बात करना हो बहुत सारे ऐसे videos होते हैं which are not worth it and why are we spending time on that the time is the most valuable thing or the most valuable gift that you get for 24 hours and you have to invest in a positive way you know there is a saying कुछ लोग बोलते हैं the millionaire is saying होता है some abuse time some respect time it decides your destiny that's how we should be all मैं ये video इसलिए इतना graphical नहीं बनाया हूँ because मैं चाहता हूँ आप लोग ये बात सुने संझे और अपने daily life में include करें इस बात को guys, smartphone पे होना एक अच्छी phone रखना आपको बहुत जरूरी है आज की date में ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि you can completely exempt from using a mobile phone but yes आपको एक चीज़ जानना पड़ेगा कि वो आप पर क्या affect कर रहा है आपका weight increase हो रहा है आपको नीद नहीं आ रही है आपको इंजोम्निया का issue आ रहा है या फिर आपको ऐसे psychological problems आते हैं जिसमें इवन psychological problems पी नहीं अगर आपको ज़्यादा negative thoughts आते हैं तो आपको अपना daily life अपना pattern of living चेंज करना पड़े है एक positive way में ले जाना पड़े है वर कि रहैंस केंजित पर आपको अपन करते हैं कि आपको चिपए लेदेश शट Werkом आपको नहीं ऊहीं रहे हैं सब्संचों आपको आपको of saving the money, rather than having the discipline of spending the money. Now for an example, आप जो चीज खरीदते हैं, ठीक है, मैं एक आपको एक बात पताता हूँ, Bajaj आपको पता ही होगा, बहुत बड़ा ओर्गनाइजेशन है इंडिया में, बहुत ही, one of the most richest families में आता है, टॉप 10 richest families में आता है इंडिया में, Bajaj के CEO ने एक बार इंटरव्यू में कहा था, कि जब उनके पास पैसे की दिक्कत थी, जब उनके पास पैसे की प्रॉब्लम थी, कुछ भी चीज खरीदने से पहले वो यह सोचते थे, क्या उसके बगेर उनका लाइफ निचलेगा, मन से पासांव कि आकी करे एक बडाइप नेमार खरीद धिचीर है अऔर आ पर दा नोग्गी एक चाहता हु योज यॉत मु सांथियू हो तस्कों है प्रकौर में आप में सिक्सेव और शाओो योटाँ है आप है यॉ really worth it and it gives you an alarming like a siren बसता है या स्क्रीन राइड हो जाता है उस आप में जो बोलता है कि आपने आज कल से जादा आपने अनलोग किया है या कल से जादा स्पेंड किया टाइड so आपको वो एक लिमिट में यूस करने देता है टेक्नोलजी को so guys remember one thing technology हमारी सहूलियत के ले है it's for our convenience it's not for our disturbance in life or for the problems and for creation of new problems in our life अगर आपको ये वीडियो पसंद आया गाईज so please do share it like comment and share it with your friends guys I'm running short on subscribers please do subscribe to my channel have a great time bye take care Jai Shri Ram